Good morning standard two. Hello everyone. हमने लास्ट लेक्चर में आपका जो फिफ्थ चैप्टर है दोस्त की मदद, उसकी ऑलमोस्ट एक्सरसाइज और जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो चुका है। चैप्टर सिक्स स्टार्ट करने से पहले उसमें आगे एक हमें स्टोरी दी है, उसको हमें कंप्लीट करना है, उसको ही देखेंगे। यहाँ देखो है एक और कहानी। देखो चैप्टर सिक्स स्टार्ट करने से पहले आगे हमें एक स्टोरी दी है, उसको हमें रीड करना है और इस स्टोरी को हमें कंप्लीट करना है। लेकिन उससे पहले हमें आगे की स्टोरी समझनी पड़ेगी, फिर हम है जो इनकम्प्लीट स्टोरी है उसको कंप्लीट कर पाएंगे। देखो स्टोरी क्या है। एक और कहानी। एक मगरमच्छ था। क्या कहा? एक था वो मगरमच्छ था, वह लोमड़ी को खाना चाहता था। यानी कि जो मगरमच्छ था उसको लो, वो लोमड़ी को खाना चाहता था। पर लोमड़ी भी बहुत ही चालाक, जो लोमड़ी है वो बहुत ही चालाक है। वह मगरमच्छ की पकड़ में भी नहीं आती थी। क्या हुआ कि लोमड़ी इतनी चालाक थी कि वो इस मगरमच्छ के तो पकड़ में ही नहीं आती थी। मगरमच्छ ने एक बार कछुए से मदद मांगी। फिर क्या हुआ कि मगरमच्छ था वो कछुए के पास गया और उसने हेल्प मांगी। किसकी हेल्प मांगी? कि मुझे लोमड़ी को पकड़ने में मेरी हेल्प करो। कछुए ने कहा, लोमड़ी हमेशा नदी पर पानी पीने आती है, क्यों ना तुम उसे वहीं पकड़ लो। क्या फिर देखो ये कछुए ने उस मगरमच्छ को क्या आइडिया दिया कि लोमड़ी है वो अक्सर पानी पीने पर नदी पर आती है, तुम उसको वही पकड़ लो। वो मगरमच्छ को ये सुझाव देता है कि ये लोमड़ी है वो अक्सर नदी पर आती है पानी पीने के, के लिए, तुम उसको वही पकड़ लेना। मगरमच्छ उस दिन नदी पर लोमड़ी का इंतजार कर रहा, पूरी रात काट दी। देखो फिर क्या हुआ कि मगरमच्छ था उसने कितनी वेट की इस लोमड़ी की कि उसने पूरी रात है वो लोमड़ी को पकड़ने में उसकी हेल्प की। देखो ये जो पिक्चर है ये इस एक्चुअली ये स्टोरी का ही पिक्चर है। ये मगरमच्छ है, ये कछुआ है और देखो ये लोमड़ी है। अब हमें क्या करना है वो यहाँ देखो। कहानी को अपने मन से आगे बढ़ाओ, कहानी का अपने मन से कोई नाम रखो। यानी कि देखो यहाँ है वो स्टोरी हमें इतनी दी है जो इनकम्प्लीट है उसको हमें कंप्लीट करना है और ये स्टोरी का है हमें उसको टाइटल भी देना है कि हम स्टोरी को क्या टाइटल देंगे वो भी हमें सोचना है। लेकिन पहले हम क्या करेंगे, स्टोरी कंप्लीट करेंगे। स्टोरी कैसी कंप्लीट होती है उसके बाद इसका टाइटल है वो भी हम डिसाइड कर लेंगे। तो चलो स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं कि क्या होता है। देखो स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं तो हम आगे ये कहेंगे, यहाँ तक हमने स्टोरी दी है कि मगरमच्छ है वो सारी दा सारी रात है वो उस लोमड़ी का वेट करता है। पूरी रात उस लोमड़ी के चक्कर में वहाँ वेट करता है कि जब वो लोमड़ी आ जाए तो मैं उसका शिकार करूँ और उसको काटूं। लेकिन देखो क्या होता है, आगे हम ये स्टोरी कंप्लीट करेंगे कि फिर पता चला कि लोमड़ी तो उसके इरादों के पहले से ही भाप गई थी। तो लोमड़ी है उसको उसका जो मगरमच्छ का जो इंटेंशन था कि उसको नुकसान पहुंचा था पहुंचाएंगे ये मगरमच्छ और कछुए दोनों मिलकर, इसलिए लोमड़ी तो पहले ही सतर्क हो गई कि उसका इंटेंशन पता चल गया था लोमड़ी को। अंततः वह नदी की दूसरी ओर पानी पीकर चली गई। तो फिर लोमड़ी ने क्या किया कि वह नदी की दूसरी ओर पानी पीने के लिए चली गई। वो वहां पानी पीने के लिए नहीं आई जहां वो मगरमच्छ था। देखो लोमड़ी कितनी चालाक है। मगरमच्छ हाथ मलता रह गया। एक दिन लोमड़ी को किसी कारणवश नदी के का पार जाना पड़ा। फिर क्या हुआ कि मगरमच्छ है वो बहुत ही नाराज हो गया और वह हाथ मलता ही रह गया, यानी कि उसमें हाथ में तो कुछ आया ही नहीं। लेकिन लोमड़ी की ऐसी कोई सिचुएशन आई कि उसको नदी के पार जाना पड़ेगा पानी पीने के लिए। देखो क्या सिचुएशन आती है। मगरमच्छ इसी अवसर की ताक पर था। यह मगरमच्छ भी है ना, वो वही राह देख रहा था कि जब लोमड़ी नदी के उस पार आए तब मैं उसका शिकार कर लूं। फिर क्या हुआ, उसने जैसे ही लोमड़ी को खाना चाहा तो लोमड़ी बोली, तुम मुझे खाना चाहते हो परंतु मुझे खाओगे तो तुम्हें बड़ी परेशानी होगी। देखो ये लोमड़ी है वो नदी के उस पार जाती है। देखो इस पिक्चर में हम देख सकते हैं कि ये लोमड़ी है वो नदी के उस पार जाती है और फिर देखो इस मगरमच्छ को क्या कहती है। वो मगरमच्छ को कहती है कि तुम मुझे खाना चाहते हो वो ठीक है, लेकिन मुझे खाने में तुम्हारा कोई फायदा नहीं है, तुम्हें कोई एडवांटेज नहीं होगा, तुम मुझे खाकर करोगे क्या। मगरमच्छ यह सुनकर फिर लोमड़ी क्या कहती है कि मुझे खाने का कोई फ़ायदा नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे ही तुम मुझे निगलोगे, खाओगे तो मेरी जो पूंछ है वो तुम्हारे गले में फंस जाएगी और मगरमच्छ तुम्हारी मौत होगी। यह सुनकर मगरमच्छ है वो एकदम परेशान हो जाता है, टेंशन में आ जाता है। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ? लोमड़ी बोली, तुम मुझे कुछ समय दो, मैं अपनी पूंछ कटवा कर तुम्हारे पास आती हूँ। देखो फिर क्या हुआ, ये जो लोमड़ी है उसने कहा मगरमच्छ को कि तुम मुझे खाओगे तो मेरी पूंछ है वो तुम्हारे गले में फंस जाएगी और तुम्हारी मौत हो जाएगी, तुम खुद ही मर जाओगे। तो फिर देखो यह मगरमच्छ कहता है, देखो ये खाने की ट्राई कर रहा है लेकिन बीच में लोमड़ी है वो अपना सुझाव दे देती है। तो फिर क्या हुआ कि लोमड़ी है वो क्या कहती है कि मगरमच्छ कहता है कि चलो तो मैं क्या करूँ, मैं तुम्हें कैसे खाऊं? लोमड़ी वो ऐसा पूछता है। तो लोमड़ी भी कैसी चालाक है, देखो वो क्या कहती है कि तुम थोड़े दिन रुको, मैं मेरी पूंछ कटवा कर तुम्हारे पास आती हूँ। कि तुम थोड़े दिन मेरी वेट करो, मैं अपनी पूंछ है वो कटवा कर तुम्हारे पास आती हूँ, इसलिए जो तुम्हारी है वो मौत ना हो और तुम मुझे खा सको। मगरमच्छ उसकी बातों में आ गया। ये मग, ये लोमड़ी की बात में यह मगरमच्छ आ जाता है। उसको लोमड़ी की बातें बहुत ही अच्छी अच्छी लगती है कि लोमड़ी है वो सही कह रही है ऐसा। और उसने लोमड़ी को छोड़ दिया। क्या हुआ कि लोमड़ी को तो वो उसने छोड़ दिया, चला गया। लोमड़ी झट से भाग गई और सबसे बोली, जैसे ही ये मगरमच्छ ने कहा कि जा ठीक है, तू पूंछ कटवा करा तेरी, बाद में मैं तुझे खाता हूँ। तो ये देखो लोमड़ी फट से झटपट से ऐसे भाग गई और सबको क्या बोलती है, मूर्ख दिमाग तो लगाता लगाता, यदि मेरी पूंछ कट जाएगी तो मैं तो मैं तो वैसे ही मर जाऊंगी। देखो फिर ये लोमड़ी कितनी खुश होती है और जंगल में जो दूसरे जानवर होते हैं उसको क्या बोलती है कि मगरमच्छ है बहुत ही मूर्ख दिमाग वाला है, यदि मान लो मैं ही मेरी पूंछ कटवा दूं, चलो मैं ही मेरी पूंछ कटवा दूं तो मैं तो वैसे ही मर जाऊंगी। तो इस स्टोरी हमने ये कंप्लीट की है। क्या हमने कंप्लीट की, जैसा मैंने आपको बताया, तो वह ऐसे ही लोमड़ी बच निकलती है मगरमच्छ से। और देखो मगरमच्छ भी कितना है वो मूर्ख है। तो इस स्टोरी का हम टाइटल क्या लिखेंगे, हम इस स्टोरी का टाइटल भी यही लिखेंगे कि चतुर लोमड़ी, क्योंकि लोमड़ी है वो बहुत ही चालाक है, बहुत ही चतुर है। उसने अपना ऐसा दिमाग लगाया कि वो मगरमच्छ के झांसे से बाहर निकली। तो यहाँ हमारा चैप्टर फिफ्थ है वो कंप्लीट होता है।
दोस्त की मदद। हमने चैप्टर में कई सारी एक्सरसाइज भी देखी और उसके अलावा जो स्टोरी थी वो हमने कंप्लीट की और इस स्टोरी का हम टाइटल लिखेंगे। यहाँ है, हम स्टोरी का टाइटल लिखेंगे चतुर लोमड़ी, क्योंकि ये लोमड़ी ही बहुत ही चालाक होती है, जनरली हम सबको पता है। तो यहाँ हमारी स्टोरी भी कंप्लीट होती है एज वेल एज हमारा चैप्टर भी यहाँ कंप्लीट होता है। आपको इस चैप्टर की पीडीएफ है वो मिल जाएंगी। तब तक आपको क्या करना है, चैप्टर रीड और लर्न करना है। चैप्टर ही बहुत ही इजी है, कहानी भी इजी है, इसलिए आपको गौर से पढ़ना है और ऐसी दूसरी भी अच्छी स्टोरी है उसको भी रीड करना है। हमारा जो सिक्स्थ चैप्टर है वो है बहुत हुआ। हमारा जो सिक्स्थ चैप्टर है वो एक पोयम है। तो नेक्स्ट सेशन में हम इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। Till then good bye to all.